Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग aravind adiga का काफ़ी famous novel the white tiger को डिस्कस करेंगे। काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रहा था इस वाले टॉपिक के लिए, हमेशा की तरह ये वाला नोट्स भी हम पॉइंट वाइज डिस्कस किए हुए हैं। पहले इंट्रोडक्शन आएगा, इंट्रोडक्शन के बाद ऑथर के बारे में, फिर थीम्स को डिटेल में डिस्कस किए हुए, फिर समरी जिसके थ्रू आप लोगों को कहानी समझ आ जाएगी इस नॉवेल की, और एंड में कंक्लूजन। तो ये पाँच छः पॉइंट में नोट्स को डिस्कस किए हुए हैं। और इन सबसे पहले हम आपको कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन दे देंगे ताकि कहानी आगे आपको अच्छे से समझ आ जाए, ठीक है। और अगर ये वाली वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होती है, आपके सिलेबस में है ना, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना वीडियो को कैसा लगा। तो इंट्रोडक्शन से पहले हम लोग कैरेक्टर्स के बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वो है Balram Halwai. He is the narrator and protagonist of the novel. ये जो है नॉवेल का नरेटर, it means वक्ता, और protagonist it means main hero रहता है। He is born with the name Munna, मतलब ये जब जन्म लेता है ना तो इसका नाम जो है मुन्ना रखा जाता है। And by the end of the novel, और नॉवेल के एंड तक नोन एज अशोक शर्मा, ये अशोक शर्मा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट जो कैरेक्टर है मिस्टर अशोक, इसको ना अशोक शाह भी बोला जाता है, ठीक है। तो मिस्टर अशोक रहे या अशोक शाह रहे, दोनों एक कैरेक्टर है। He is stroke सन, ये स्ट्रोक का बेटा रहता है, एंड बलराम्स मास्टर, और बलराम का मास्टर रहता है, it means Balram का जो है ना मेन मालिक रहता है ये अशोक। नेक्स्ट है Kusum. She is Balram's mother, ये बलराम की माँ रहती है। She runs the household according to tough traditional Indian family values. ये जो है घर को चलाती है, टफ it means कठिन, पारंपरिक भारतीय पारिवारिक मूल्यों के हिसाब से ये घर को चलाती है। एक होता है ना कि घर में बहुत ज़्यादा ट्रेडिशन को फॉलो करना, एक हार्ड हार्ड रूल के थ्रू घर को चलाना, तो उस तरीके से ये घर को चलाती है ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए। अब नेक्स्ट है Pinky madam, Ashok beautiful Americanised wife. ये जो मिस्टर अशोक है ना उसी की वाइफ रहती है पिंकी मैडम, या फिर पिंकी सावी इसका नाम है। अमेरिकनाइज्ड यहाँ पे इसलिए लिखा गया है क्योंकि ये जो है ना, मतलब इसको जो नेशनलिटी प्राप्त होता है, राष्ट्रीयता प्राप्त होता है, वो अमेरिका का रहता है। नेक्स्ट है Wen Jiabao, the Chinese premier. ये एक चाइनीज, चाइना का प्रीमियर, it means हम लोग बोल सकते हैं प्रधानमंत्री या फिर मेन हेड रहता है चाइना से। To whom Balram addresses his letter, जिसको कि बलराम अपने लेटर्स में संबोधित करता है, and narrates his life story, जिसको अपनी कहानी सुना रहा है। मतलब ये जो नॉवेल है ना लेटर्स के फॉर्म में लिखी गई थी, लेटर्स से लिखी गई है, जिसमें कि बलराम क्या करता है, ये बलराम हलवाई जो है लेटर लिख के वेन जियाबो जो कि चाइना के मेन हेड है उनको अपने लाइफ के बारे में बताता है। नेक्स्ट है विक्रम हलवाई, बलराम्स फादर, ये बलराम के पिता हैं। Is a poor illiterate rickshaw driver, मतलब गरीब है, इलिटरेट मीन्स अनपढ़, रिक्शा चलाते हैं बलराम के पिता। Who dies of tuberculosis early in the novel, और ट्यूबरक्लोसिस की वजह से ना इस नॉवेल के स्टार्टिंग में जो है इनकी डेथ हो जाती है बलराम के पिता की। फिर है Balram's mother.
Balram's mother dies when he is young boy in Laxmangarh. Laxmangarh में नॉवेल की सेटिंग रखी गई है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो बलराम की जो माँ है वो तभी मर जाती है जब बलराम जो है बहुत ज़्यादा छोटा होता है। नेक्स्ट है Kishan. Kishan is Balram's older brother. Kishan जो है बलराम का बड़ा भाई रहता है and and cares for him after their father's die. और जब उनके पिता की मृत्यु हो जाती है बलराम के पिता की, तो ये बलराम का ध्यान उसका बड़ा भाई किशन ही रखता है। नेक्स्ट है धर्म। बलराम यंगर कजन। बलराम का यंगर इट मीन्स छोटा कजन रहता है, चचेरा मेरा भाई रहता है। The stroke है next. One of four animals landlord of Laxmangarh. तो लक्ष्मणगढ़ में जो चार एनिमल लैंडलॉर्ड्स इट मीन जमींदार है ना, तो उसी में से एक the stroke रहता है। तो ये कुछ कैरेक्टर को मेंशन किए हुए हैं हम, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर को। इसके अलावा भी नॉवेल में कैरेक्टर हैं तो वो सब थोड़े कम इंपॉर्टेंट है, उनका नाम हम मेंशन नहीं किए हुए। बाकी इन सब कैरेक्टर को आपको ध्यान रखना है, स्टोरी अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब इंट्रोडक्शन वाला सेक्शन आ गया, यहाँ से शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन में है the white tiger is an epistolary novel. White tiger जो है एक एपिस्टोलरी नॉवेल है। एपिस्टोलरी नॉवेल एक ऐसा नॉवेल होता है ना जिसको लेटर्स के फॉर्म में लिखा गया हो या लेटर के हेल्प से लिखा गया हो। रिटर्न बाय इंडियन ऑथर, इसको लिखा गया है एक इंडियन ऑथर aravind adiga के द्वारा। It was published in 2008, इसको 2008 में पब्लिश करवाया गया and awarded with Booker Prize in the same year. Same year इस बुक को जो है बुकर प्राइज भी मिला। इट मीन्स 2008 में ही the white tiger novel को बुकर प्राइज भी दिया गया। The book is about Balram Halwai. ये बुक है बलराम हलवाई के बारे में। ए पुअर बॉय जो कि एक गरीब लड़का है फ्रॉम रूरल इंडिया, ग्रामीण इंडिया से, who commits unaccepted crime to become successful businessman, जो कि एक अनएक्सेप्टेड क्राइम कर देता है। इट मीन्स ऐसा अपराध कर देता है जिसकी की उम्मीद ना की जा रही हो उससे, और ये अपराध इसलिए करता है ताकि वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन सके। इन द नॉवेल, नॉवेल में Adiga writes about ways through which politician exploits the people of country. Novel में अडिगा इट मीन्स जो ऑथर हैं वो उन वेज इट मीन्स उन तरीकों के बारे में भी लिखते हैं जिसके द्वारा जो है पॉलिटिशियन इट मीन्स जो राजनेता है ना वो एक्सप्लॉइट इट मीन्स शोषण करते हैं देश के लोगों का। It also examine issue of Hindu religion. इसमें जो है हिंदू रिलीजन के कुछ मुद्दे उनको भी डिस्कस किया गया है, जैसे कि कास्ट, लॉयल्टी इट मीन्स वफादारी, करप्शन इट मीन्स भ्रष्टाचार, एंड पॉवर्टी इन इंडिया, और इंडिया में जो गरीबी है ना उसको भी डिस्कस किया गया है। Adiga says his novel, Adiga जो है कहते हैं अपने इस नॉवेल के बारे में, attempts to catch the voice of man, वो इस नॉवेल के जरिए ना कोशिश किए हैं उस वॉइस को कैच करने की मनुष्य की। You meet as you travel through India, उससे तब मिलोगे जब तुम ट्रेवल करोगे इंडिया के थ्रू। और the voice of the colossal under class, और ये जो आवाज है ना वो colossal under class it means विशाल जो निम्न वर्ग का इंसान आदमी जो रहता है इंडिया में, उसकी आवाज को कैच करने की कोशिश किए हुए हैं इस नॉवेल के थ्रू जो ऑथर है aravind adiga। अब अबाउट ऑथर, ऑथर के बारे में हम लोग थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं। Aravind Adiga was born in 1974, इनका जन्म 1974 चेन्नई में हुआ and completed his schooling and advance degree, और अपना स्टार्टिंग का स्कूलिंग और एडवांस डिग्री जो ये इंडिया में ही कंप्लीट किए।
फिर ऑस्ट्रेलिया गए, यूनाइटेड स्टेट गए और यूनाइटेड किंगडम भी गए पढ़ाई के लिए। ये ना अपना जो है लिटरेचर का डिग्री हासिल कर रखे थे कोलंबिया यूनिवर्सिटी से, फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमफिल कर रखे थे। तो ये ये तीन चार कंट्री में पढ़ाई कर रखे हैं। He is best known for his novel the White Tiger. और ये जो मेनली जाने जाते हैं अपने नॉवेल white tiger के लिए ही जाने जाते हैं। He is also the author of several short story. ये ना बहुत सारा शॉर्ट स्टोरी भी लिख रखे हैं as well as three additional novels, और इसके अतिरिक्त तीन नॉवेल्स भी लिख रखे हैं, जैसे कि last man in tower, selection day and MST. ये तीन इनका नॉवेल है, बट सबसे ज्यादा फेमस जो रहा और बहुत सारे यूनिवर्सिटीज के सिलेबस में है वो the white tiger ही है। अब थीम्स की बात करते हैं इस नॉवेल की, तो थीम्स आपको तभी मेंशन करना है एग्जाम में जब आपको स्पेशली क्वेश्चन पूछा जाए थीम से रिलेटेड, ठीक है। थीम से रिलेटेड क्वेश्चन आए तभी ये थीम्स वाला सेक्शन मेंशन करना। सबसे पहला जो थीम है वो है सोशल क्लास या फिर कास्ट। इसको आप इंडियन सोशल कास्ट या फिर इंडियन कास्ट सिस्टम भी लिख सकते हो, इस तरीके का हेडिंग डाल सकते हो यहाँ पे। The novel portrays India society as very negative. ये जो नॉवेल है ना इंडिया की सोसाइटी को बहुत ज्यादा नकारात्मक दिखाता है towards the lower social caste, और मेनली जो है लोअर सोशल कास्ट के प्रति, मतलब समाज में जो लोअर कास्ट है ना उसके प्रति ना भारतीय समाज का रवैया थोड़ा निगेटिव दिखाया गया इस नॉवेल के जरिए। Balram refers to it as darkness, और बलराम जो इस नॉवेल का प्रोटैगनिस्ट है ना वो लोअर कास्ट को डार्कनेस करके रिफर करता है, संबोधित करता है। When Balram was asked which caste he was from, और नॉवेल में जब बलराम से पूछा जाता है कि वो किस कास्ट से बिलोंग करता है, ही न्यू that, तो उसको पता होता है कि it could ultimate cause a bias stance in his employer. इससे क्या हो गया, उसको पता होता है कि अगर वो बता देता है अपने कास्ट के बारे में तो क्या होगा ना कि एक एम्प्लॉयर जो उसका मालिक है ना उसके अंदर बायस्ड सिचुएशन, बायस्डनेस आ जाएगी, उसके अंदर पक्षपात आ जाएगा कि मतलब होता है ना कि हम बता देंगे लोअर कास्ट के हैं तो हमको अच्छा जॉब नहीं देंगे। तो ये ना चीज फील होता है बलराम को, इस नॉवेल के प्रोटैगनिस्ट को, जब उससे कास्ट पूछा जाता है। And determine the future of his employment, और इससे क्या होगा कि उसके एम्प्लॉयमेंट का फ्यूचर भी डिसाइड हो जाएगा कि अगर वो लोअर कास्ट का है तो कौन सा काम कर सकता है, कौन सा नहीं कर सकता है। तो ये दिखाने की कोशिश की गई है इस नॉवेल के through. This novel is showing how our economic system today create socio economic gaps. ये नॉवेल ये भी दिखाता है कि कैसे जो हम लोग का आज इकोनॉमिक सिस्टम है ना वो एक सोशियो इकोनॉमिक गैप क्रिएट कर देता है, that create a big division in society, और इस वजह से सोसाइटी में एक डिवीजन हो जाता है, बंटवारा हो जाता है, ठीक है। It limits opportunity, ये अपॉर्चुनिटी को भी लिमिट करता है, सीमित करता है, हेल्थ को भी, एंड अदर राइट्स, और जो दूसरे अधिकार हैं, एंड प्लेजर, it means जो खुशियां हैं, that should be given to all, जो सबको मिलना चाहिए, सबको दिया जाना चाहिए ना, उन सब पे क्या होता है ना कि सिर्फ वैसे लोगों का अधिकार हो जाता है जिनके पास ज्यादा पैसा है। There is a big difference in the amount of money spread around in society, और सोसाइटी में जो पैसा फैला हुआ है ना उसमें भी एक बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है टुडे आज। And this novel alluding to that fact, और ये जो उपन्यास है ना उसी तथ्य की ओर संकेत करता है। अब नेक्स्ट है द इंडियन फैमिली इस थीम को डिस्कस करेंगे। इन एन इंटरव्यू, एक इंटरव्यू में Adiga emphasises the importance of family in Indian society. Adiga जो है इस चीज पे जोर डालते हैं कि इंडियन सोसाइटी में ना फैमिली कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ही एक्सप्लेन, वो एक्सप्लेन करते हैं, if you are rude to your mother in India, कि इंडिया में अगर आप अपनी माँ के प्रति रूड होते हैं, it's a crime as bad as stealing would be here. तो यहाँ पे ना ये ऐसा क्राइम है जो स्टीलिंग के बराबर है, इट मीन्स चोरी के बराबर है। ऐसे जो है ना अडिगा एक्सप्लेन करते हैं फैमिली के इंपॉर्टेंस को, मदर के इंपॉर्टेंस को इंडियन सोसाइटी में। फॉर बलराम, जो कि इस नॉवेल का प्रोटैगनिस्ट है, to abandon his family then is perhaps his greatest crime. मतलब बलराम के लिए भी ना, बलराम अपने फैमिली को जो छोड़ देता है वो सबसे ग्रेटेस्ट क्राइम माना गया है, उसका सबसे बड़ा अपराध माना गया है, जिसको कि अडिगा इस तरीके से डिस्क्राइब किए हुए हैं। This is a shameful and dislocating thing for an Indian to do, Adiga remarks of his protagonist. मतलब अडिगा जो है अपने प्रोटैगनिस्ट इट मीन्स बलराम के बारे में टिप्पणी करते हुए कहते हैं कि भारतीय के लिए ये सबसे शेमफुल इट मीन्स शर्मनाक और डिसलोकेटिंग इट मीन्स विचलित करने वाली बात है कि कोई अपने फैमिली को छोड़ रहा है। ये अपने प्रोटैगनिस्ट के बारे में जो ऑथर है वो खुद बता रहे हैं। अब नेक्स्ट है China's relationship with India. India के साथ चाइना का रिलेशनशिप भी दिखाया गया इस नॉवेल में। At the beginning of the novel, novel के स्टार्टिंग में बलराम मेंशन, बलराम जो है मेंशन करता है, बताता है to the premier, premier it means प्रधानमंत्री को, that China is the only nation he admire, कि वो बताता है कि चाइना ही एक ऐसी नेशन है जिसको कि वो एडमायर करते हैं, जिसकी वो प्रशंसा करते हैं, बिसाइड्स अफगानिस्तान एंड अबिसीनिया, अफगानिस्तान और अबसीनिया के अलावा, बिकॉज क्योंकि this are the only three countries. और ये क्यों बलराम बता रहा है कि वो तीनों कंट्री की तारीफ करता है, चाइना के अलावा अफगानिस्तान और अबसीनिया को पसंद करता है, उसकी प्रशंसा करता है, क्योंकि ये जो तीन कंट्रीज है ना, never be ruled by outsider, उन पे ना कभी किसी आउटसाइडर का शासन नहीं रहा, इन तीनों कंट्री पे कोई आउटसाइडर आके शासन नहीं कर पाया। इस वजह से जो बलराम है वो बोलता है कि हम इन तीनों कंट्री को बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक टाइम के लिए इंडिया पे भी इंग्लैंड से अंग्रेज लोग आगे शासन किए हुए थे, बट चाइना के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ था। Balram tells the premier, Balram जो है प्रीमायर को बताता है, इट मीन्स चाइनीज प्रधानमंत्री को, हिज स्टोरी, अपनी कहानी, बिलीविंग दैट, ये मानते हुए कि China and India are destined to become the greatest super power. Balram को ऐसा लगता है कि फ्यूचर में जाके चाइना और इंडिया है ना, उनके पास ग्रेटेस्ट सुपर पावर होगी, मतलब सबसे शक्तिशाली राष्ट्रों में से एक होगा। अब उसको aravind adiga जो है कुछ इस तरीके से डिस्क्राइब किए हुए, इन ट्वेंटी ईयर्स टाइम की अगले बीस सालों में, it will just be us brown and yellow man, कि हम लोग ब्राउन और yellow man, brown it means Indian और येलो मैन होंगे, at the top of the pyramid, pyramid के टॉप पे, and we will rule the whole world, और हम लोग पूरे वर्ल्ड पे शासन करेंगे। नेक्स्ट जो थीम विषय डिस्कस किया गया उस नॉवेल में, ये है फ्रीडम, इट मीन्स आजादी। The white tiger is a book about a man's quest for freedom. White tiger एक ऐसी बुक है जिसमें ना इंसान की खोज दिखाई गई है कि इंसान कैसे आजादी की खोज करता है, फ्रीडम के तलाश में रहता है। Balram the protagonist of the novel, Balram जो कि इस नॉवेल का प्रोटेगनिस्ट है, worked his way out of his low social caste.
बलराम जो है वो अपनी सामाजिक जाति से बाहर निकलने के लिए बहुत काम करता है and overcome the social obstacles, और सारे सोशल ऑब्स्टेकल्स इसमें सामाजिक बाधाओं से ओवरकम करता है, निकलता है। That limited his family in the past, जो कि उसके फैमिली को पास्ट में लिमिटेड कर रखी थी, सीमित कर रखी थी। इन द नॉवेल, उपन्यास में Balram talks about how he was in a rooster coop. Balram बताता है कि कैसे वो एक रोस्टर कूप में था। रोस्टर कूप इट मीन्स मुर्गी को जैसे दरबे में रखा जाता है तो उस तरह से वो बताता है कि कैसे हम भी दरबे में थे। And how he broke free from his coop, और कैसे वो फ्री हो पाया अपने कूप से, अपने दरबे से। Towards the beginning of the novel, और नॉवेल के स्टार्टिंग में Balram cites a poem from the Muslim poet Iqbal. एक मुस्लिम पोएट इकबाल है, उनके कविता को मेंशन करते हुए बलराम बताते हैं what he talks about slave, कि वो स्लेव्स के बारे में, गुलामों के बारे में क्या कह रखे हैं। एंड सेज, और बलराम कहता है दे रिमेन स्लेव्स, कि वे लोग स्लेव्स रहते हैं, गुलाम रहते हैं, बिकॉज दे कांट सी, क्योंकि वो देख नहीं सकते हैं, what is beautiful in the world, कि इस दुनिया में खूबसूरत क्या है। Balram sees himself embodying the poem. Balram जो है खुद को देखता है इस पोएम को एम्बॉइड करते हुए, इट मीन्स इस पोएम को एक्सप्रेस करते हुए, इन लाइंस को रिप्रेजेंट करते हुए, and being the one who sees the world, और उनमें से है जो कि वर्ल्ड देख पाया है। ठीक है, तो इस तरीके से बलराम कुछ डिस्क्राइब करता है खुद की आज़ादी को। अब नेक्स्ट है, आखिरी सेक्शन है, थीम्स यहाँ पे खत्म हो जाएगा। बिसाइड एबव मेंशन थीम, के ऊपर मेंशन किए गए थीम के अलावे the novel also explore some other themes. Novel में और भी दूसरे थीम्स के बारे में डिस्कस किया गया, सच है जैसे कि पॉवर्टी इट मीन्स गरीबी दिखाई गई है, इनइक्वालिटी दिखाई गई है, करप्शन इट मीन्स भ्रष्टाचार, and social mobility, social mobility it means सामाजिक अस्थिरता दिखाई गई है। सो ओवरऑल, तो कुल मिलाकर वी कैन से दैट, हम लोग कह सकते हैं कि the novel is about India, कि नॉवेल जो है इंडिया के बारे में एंड इट्स सोशल प्रॉब्लम और इसके सामाजिक दिक्कतों के बारे में है। तो यहाँ पे थीम्स वाला सेक्शन खत्म हो गया और ये जो आखिरी लाइन है ना उसको आप किसी भी कंक्लूजन वाले सेक्शन में ऐड कर सकते हो। ठीक है, जैसे समरी के एंड में भी कंक्लूजन लिखोगे तो वहां पे भी ये वाला एक लाइन यूज कर सकते हो। अब समरी वाला सेक्शन आ गया, summary of the novel. The novel begins with Balram Halwai. Novel जो शुरू होती है बलराम हलवाई के साथ शुरू होती है। Writing a series of letter, जो कि एक series of letter it means letter का एक श्रृंखला लिख रहा होता है, टू चाइनीज प्रीमियर, चाइनीज प्रधानमंत्री को, वेन जियाबो को, who is going to visit India soon, जो कि जल्दी ही इंडिया विजिट करने वाले, घूमने आने वाले हैं। इस वजह से जो है ना बलराम हलवाई इंडिया के बारे में चाइनीज प्रधानमंत्री वेन जियाबो को बताता है अपने लेटर्स के जरिए। Balram is telling his life journey, Balram जो है अपने लाइफ की जर्नी के बारे में बता रहा है through a series of letters, letters के श्रृंखलाओं के जरिए to Chinese official head, Chinese official head को। The story starts with Balram recalling his childhood life. Story जो है इस चीज के साथ शुरू होती है कि बलराम अपने बचपन के जीवन को याद करता है, where he used to live in small town, जब वो रहा करता था एक छोटे से शहर लक्ष्मीगढ़ में। तो ये याद रखिएगा, नॉवेल की जो सेटिंग है वो लक्ष्मीगढ़ में है, जो कि इंडिया में है। He was born in sweet maker family, उसका जो जन्म हुआ था स्वीट मेकर फैमिली में हुआ था।
And that is why he is known as Balram Halwai. और यही रीजन है कि उसके नाम के पीछे जो है हलवाई है, क्योंकि स्वीट वाला मतलब जो भी मिठाई बनाते हैं उनको हलवाई के नाम से जाना जाता है ना, इस वजह से इस नॉवेल में बलराम का नाम जो है वो बलराम हलवाई है। He used to live with his father, वो जो है अपने पिता के साथ रहता है। Who was a rickshaw puller, जो कि एक रिक्शा पुलर है, it means rickshaw चलाते हैं इन टाउन, शहर में। Balram was a very intelligent boy in his school. Balram जो है अपने स्कूल का बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, बुद्धिमान लड़का रहता है। बट डिस्पाइट his intelligence, लेकिन उसके बुद्धिमत्ता के बावजूद, एंड पैशन टू स्टडी, और पढ़ाई के लिए जुनून के बावजूद, he was forced to drop his school. उसको फोर्स किया जाता है कि वो अपना स्कूल छोड़ दे। And pressure to work in his family sweet shop, और उसके ऊपर प्रेशर बनाया जाता है कि वो अपने फैमिली के स्वीट शॉप में, it means मिठाई की दुकान में काम करे अपना पढ़ाई लिखाई छोड़ के। अब नेक्स्ट है इन ए स्कूल, विद्यालय या स्कूल में Balram with his intelligence and honesty, Balram जो है अपने इंटेलिजेंस it means बुद्धिमत्ता और ऑनेस्टी it means ईमानदारी के साथ made a great impression on his school inspector, अपने स्कूल इंस्पेक्टर पे ना एक ग्रेट इंप्रेशन बनाता है, it means हम लोग बोल सकते हैं गहरा प्रभाव छोड़ता है। Who named him the white tiger, और यही जो स्कूल इंस्पेक्टर है ना बलराम को नाम देते हैं the white tiger का। Balram childhood life was full of difficulties and challenges. Balram का जो बचपन वाला जीवन था ना वो पूरे चैलेंज से और डिफिकल्टीज it means कठिनाइयों से भरा पड़ा था। As his family was in a mercy of four powerful landlords, और उसकी जो फैमिली थी ना वो चार शक्तिशाली जमींदारों की दया पर थी। Who are given a name of animals, मतलब उन चारों जमींदारों का नाम जो था ना वो एनिमल्स के नाम पे था, जैसे कि the wild boar, the buffalo, the raven and the mongoose, जिनको कि स्टॉक भी कहा जाता है। तो ये हो गया चार जमींदार के बारे में डिस्क्राइब कर दे। नेक्स्ट जो है यहाँ पे हम एक स्टांजा मेंशन कर रखे हैं जिसमें कि हम चारों जमींदार के बारे में डिस्कस किए हुए हैं, क्योंकि हम यहाँ पे डिस्कस करना भूल गए थे और फिर से हमको नोट कट करना पड़ता, तो ये हम बाद में मेंशन किए हुए हैं। आप यहाँ पे ना ये वाला सेक्शन ऐड कर देना, जमींदारों के बारे में है। The mongoose on the village river, fisherman and boatman are charged by him. Mongoose जो है ना वो उसका अधिकार था, वो मालिक था गांव की नदियों का। फिशरमैन एंड बोट्समैन, और जो मछुआरे थे और बोट्समैन it means जो नाव चलाते थे ना वो उनको चार्ज करता था, it means उनसे पैसा लेता था। His brother the wild boar, और जो दूसरे जमींदार जो कि मंगूस के भाई हैं the wild boar, owned agricultural land, उनका अधिकार था एग्रीकल्चरल it means कृषि वाले जमीन पे। And he keeps bad eyes on the peasants women, और वो ना बुरी नजर रखता था किसानों की माँ बहन पे, औरतों पे हम लोग बोल सकते हैं। The raven on the dry rocks, और जो रीवन थे वो मालिक थे ड्राई रॉक्स के, हिल साइड लैंड के। वो चार्ज फॉर ग्राजिंग, जो कि ग्राजिंग के लिए अगर कोई आदमी गांव वाला अपने जानवर को चराने आ रहा है ना तो उसके लिए ये रीवन जो है चार्ज करता था।
If they didn't pay him, और अगर कोई आदमी नहीं पे कर पाता था, पैसा नहीं दे पाता था, he likes to molest their women, तो उसको पसंद था कि वो उनकी औरतों का शोषण करता था, उनको मोलेस्ट करता था। द बुफेलो वॉज ग्रीडिएस्ट, और जो चौथा जमींदार है बुफेलो, वो सबसे ग्रीडिएस्ट लालची है ऑफ ऑल ऑन रोड्स, और सारे रोड्स का मालिक, सारे रोड्स पे जो उसका अधिकार है। Rickshaw puller had to pay him one third of their earning, और रिक्शा पुलर जितने भी थे ना वो ना ये बुफेलो को पेड करते थे अपने अर्निंग के तीन हिस्से में से एक हिस्सा। ऑल द फोर लैंडलॉर्ड्स, और ये जो चारों लैंडलॉर्ड्स हैं, lived in high walled mansion, ये एक बड़े से मेंशन में, इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं बड़े से पैलेस में रहते थे, जस्ट आउटसाइड लक्ष्मणगढ़, और ये लक्ष्मणगढ़ के बाहर था ये चारों जमींदार का जो मेंशन था। हैड their own temples, और इन लोगों के पास अपनी खुद की मंदिर थी, वेल्स इट मीन्स कुआं था खुद का, एंड पॉन्ड्स इट मीन्स खुद का तालाब था। अब नेक्स्ट ये वाला सेक्शन मेंशन करने के बाद आपको यहाँ से शुरू करना है, यहाँ से कहानी फिर से कंटिन्यू है। वहाँ हम जमींदार के बारे में थोड़ा बहुत आप लोग को बता दिए कि अगर ऑब्जेक्टिव आए ना तो आप कंफ्यूज ना हो। Kusum grandmother of Balram, Kusum जो कि ग्रैंड मदर है बलराम की, forced him to drop out of school, उसको फोर्स करती कि वो अपना स्कूल छोड़ दे, and pressure him to work in family sweet shop, और उसके ऊपर प्रेशर दबाव बनाती है कि वो फैमिली के स्वीट शॉप में मिठाई की दुकान में काम करे। Balram was not good in serving people at his shop, Balram जो है अपने शॉप में काम करने में, लोगों को सर्व करने में उसमें अच्छा नहीं था। His interest was in listening people's conversation who visit his shop, लेकिन उसका जो इंटरेस्ट था ना इस चीज में था कि जो भी लोग उसके शॉप पे आते थे ना वो उनकी बातें सुनता था। One day Balram overhears his customer talking about car drivers, एक दिन वो सुनता है कि उसके जो कस्टमर है ना कार ड्राइवर्स के बारे में बात कर रहे हैं, who are making huge money in cities, जो कि शहर में ना बहुत ज्यादा पैसा कमा रहे हैं। Balram decide to become driver, और यही बात सुन के कि ड्राइवर लोग ज्यादा पैसा कमा रहे हैं, बलराम डिसाइड कर लेता है कि उसको भी ड्राइवर बनना है। रिक्वेस्ट हिज ग्रैंड मदर, और अपनी ग्रैंड मदर से आग्रह करता है कुसुम से to send him in driving school, कि मुझे एक ड्राइविंग स्कूल भेज दो, so that he can learn driving, ताकि वो ड्राइविंग सीख सके। His grandmother Kusum agree to send him only if he will give all his salary to his family. इसकी ग्रैंड मदर जो कुसुम है बलराम की, वो रेडी हो जाती है, मान जाती है बलराम के रिक्वेस्ट करने पे, बट बोलती है कि तुमको अपना सारा सैलरी जो है घर पे देना पड़ेगा, फैमिली में देना पड़ेगा। आफ्टर कंप्लीटिंग ड्राइविंग ट्रेनिंग, अब ड्राइविंग ट्रेनिंग लेने के बाद Balram started visiting people's house in Dhanbad. Dhanbad में लोगों के घर विजिट करना, घूमना शुरू करता है Balram for a job opportunity, job के अपॉर्चुनिटी के लिए एज ए ड्राइवर, कि उसको किसी के यहाँ जॉब मिल जाए एक ड्राइवर के रूप में। देयर कम न्यू कैरेक्टर, और यहीं पे जो है नॉवेल में नए कैरेक्टर्स आते हैं। अशोक शाह आता है, who was returning from America, जो कि रिसेंटली अभी अमेरिका से वापस आया है, विथ हिज ब्यूटीफुल वाइफ, अपनी सुंदर सी वाइफ पिंकी शाह के साथ, and finds Balram at the gate of his home, और वो लोग बलराम को पाते हैं अपने घर के गेट के पास। Ashok hires Balram as his car driver, और अशोक जो है बलराम को हायर कर लेता है, रख लेता है अपने कार ड्राइवर के रूप में। But Ashok family uses Balram more as servant, लेकिन अशोक की फैमिली जो है बलराम को सर्वेंट की तरह, नौकर की तरह यूज करती है, है of their home and an than a driver. मतलब अपने घर के लिए ना नौकर बना के रखती है ड्राइवर के अलावा, मतलब होता है ना घर का सारा काम करवाना, ये कर दो वो कर दो, तो छोटा मोटा सब काम करवाती है ड्राइवर से ही, बलराम से ही। नेक्स्ट है as Balram was working more as a servant, और जैसे कि बलराम अभी सर्वेंट के रूप में ज्यादा काम कर रहा था फॉर अशोक फैमिली, अशोक के परिवार के लिए, he learn everything about their business. तो इससे क्या होता है, बलराम को ना सारा कुछ पता चल जाता है अशोक के बिजनेस के बारे में, लाइक what they do, जैसे कि वे लोग क्या करते हैं, and how they make money, और कैसे वे लोग पैसा बनाते हैं। He discover about their coal mine business, Balram को उनके coal mine business, it means कोयला के खदान के बिजनेस के बारे में पता चलता है। Like how they are selling government coal illegally, पता चलता है कि कैसे ये लोग ना अवैध तरीके से सरकार को कोल बेचते हैं टू मेक फॉर्च्यून, पैसा कमाने के लिए। आफ्टरवर्ड्स, इसके बाद Ashok with his wife, Ashok जो है अपनी पत्नी पिंकी के साथ goes in Delhi for political deal, कोई पॉलिटिकल डील के लिए दिल्ली जाता है। They take Balram with him as their driver, ये लोग जो है बलराम को भी अपने साथ ले जाते हैं ड्राइवर के रूप में। As Balram drives Ashok around Delhi, जैसे कि बलराम दिल्ली में अशोक को घुमाता है, ही बिकम्स इंक्रीजिंगली डिसइल्यूजन, तो वो बहुत ज्यादा ना डिसइल्यूजन हो जाता है, इट मीन्स बहुत ज्यादा मायूस, निराश हो जाता है with the cruel and exploitative behaviour of Indian society, मतलब भारतीय समाज का जो क्रूर और एक्सप्लॉइटिव, इट मीन्स शोषणकारी बिहेवियर है ना, उसके बारे में सोच के, उसको देख के ना यहाँ पे जो है बलराम बहुत ज्यादा निराश हो जाता है, मायूस हो जाता है। Balram had a hunger for success and money, Balram के अंदर ना हंगर है, भूख है सफलता की और पैसे की। ही चूजेस रॉन्ग पाथ, वो गलत रास्ता चूज करता है। He kills his employer Ashok, वो अपने मालिक अशोक को मार देता है। To free himself from his service, खुद को उसके सर्विस से फ्री करवाने के लिए। And start his own venture, और खुद का वेंचर शुरू कर देता है, इट मीन्स खुद का बिजनेस स्टार्ट कर देता है। मालिक अशोक को मारने के बाद ना, मतलब कुछ पैसे वैसे भी चुरा लेता है मालिक के पास से। The story of the novel ends with Balram committing an unaccepted crime. Story जो है इस नॉवेल की इस चीज के साथ खत्म हो जाती है कि बलराम एक अनएक्सेप्टेड क्राइम कर देता है, ऐसा अपराध जिससे कि उम्मीद नहीं की जा रही हो कि वो ऐसा कुछ करेगा। Which he believes are necessary, और ये मानता है बलराम कि ये चीज जरूरी था, ऐसा करना जरूरी था। To become rich and successful, rich और सक्सेसफुल होने के लिए in modern period of India, आज के आधुनिक इंडिया में। To take a revenge from Balram, अब बलराम से बदला लेने के लिए Ashok family killed all the member of Balram family, तो अशोक का परिवार क्या करता है, बलराम के पूरे परिवार को मरवा देता है। But he never returns in his home town again, लेकिन बलराम जो है अपने पूरे परिवार के मरने के बाद भी अपने होम टाउन वापस नहीं आता है। आफ्टर किलिंग अशोक, अशोक को मारने के बाद Balram uses stolen money to start his own venture. Balram जो है चोरी किए गए पैसे का यूज करता है अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, ऑफ टैक्सी बिजनेस, टैक्सी का बिजनेस स्टार्ट करता है बंगलौर में for drivers, it means drivers के लिए। Balram uses his wily and intelligence, Balram जो अपने विली इट मीन्स चतुराई और इंटेलिजेंस इट मीन्स बुद्धिमत्ता का यूज करता है to build a successful company, एक सफल कंपनी बनाने के लिए, which he expanded into a one of the biggest car rental company, जिसको कि ये बड़ा करके ना मतलब one of the biggest company बना देता है जो कार रेंट पे दे। His business produce lots of money. अब बलराम के बिजनेस की वजह से बलराम को ढेर सारा पैसा होता है। As he was good at handling, और पैसा इसलिए होता है ना कि वो बहुत ज़्यादा अच्छा है हैंडल करने में, संभालने में, both corrupt and complicated system of Indian community, मतलब भारतीय समुदाय का जो भ्रष्ट और कॉम्प्लिकेटेड मीन्स जटिल सिस्टम है ना, उसको बड़े अच्छे तरीके से बलराम हैंडल कर पा रहा है। इस वजह से बलराम का जो बिजनेस है बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होता है, उसको बहुत ज़्यादा पैसा होता है। Balram also tells Wen about his thought on India's economic rise. Balram जो है वेन को, it means Chinese प्रधानमंत्री को, अपने विचार के बारे में बताता है कि इंडिया का जो इकोनॉमिक राइज हो रहा है, it means economic जो बढ़ रही है, उसको लेके बलराम का क्या सोचना है। एंड इट्स सोशल प्रॉब्लम, और बलराम बताता है कि, कि इंडिया में जो सोशल प्रॉब्लम है, सामाजिक दिक्कतें हैं, तो उसको लेके वो क्या सोचता है वो भी डिस्कस करता है। ही बिलीव्स that, यहाँ पे बलराम का मानना है कि India has the potential to become a global super power, कि इंडिया के पास वो पोटेंशियल है, वो शक्ति है कि इंडिया ग्लोबल सुपर पावर बन सकता है। मतलब वो होता है ना कि बेस्ट नेशन बन सकता है, सबसे ज्यादा पावरफुल नेशन बन सकता है। हाउएवर, हालांकि ही ऑल्सो बिलीव्स that, साथ ही साथ बलराम का ये भी मानना है कि India has many social problems, कि इंडिया में ढेर सारा सोशल प्रॉब्लम it means सामाजिक दिक्कत भी है, सच है, जैसे कि पॉवर्टी it means गरीबी है, करप्शन है, भ्रष्टाचार और इनइक्वालिटी है, मतलब समाज में समानता नहीं देखने को मिलती है और समानता है। ही ऑल्सो बिलीव्स that, ये यहाँ पे बताता है बलराम को ये भी यकीन है कि India social problem will become more severe, कि इंडिया का जो सामाजिक प्रॉब्लम है ना वो और भी ज्यादा सेवियर, it means गंभीर हो जाएगा। In the years to come, आने वाले सालों में ये प्रॉब्लम और भी बढ़ जाएगा, पॉवर्टी गरीबी बढ़ जाएगी, करप्शन बढ़ जाएगा, इनइक्वालिटी और भी ज्यादा बढ़ जाएगी, ऐसा बलराम का मानना है। तो इस चीज के साथ ये नॉवेल का समरी वाला सेक्शन खत्म हो गया। अब कंक्लूजन पे आते हैं। दस इस प्रकार the novel the white tiger, उपन्यास जो कि white tiger है, डिस्क्राइब्स बलराम जर्नी, ये बलराम के जर्नी की व्याख्या करती है to find freedom in India's modern day capitalist society, कि आज का जो मॉडर्न समाज है जो कि पूंजीवादी समाज है उसमें ना कैसे फ्रीडम पाया जा सकता है ना, उसको दिखाने की कोशिश की गई है बलराम के जर्नी के थ्रू इस नॉवेल में। It also present some of the callous truth about Indian society, और ये जो नॉवेल है ना कुछ कैनियस ट्रूथ, कुछ तीखे सत्य को भी प्रस्तुत करती है भारतीय समाज के बारे में। और हम दो ही लाइन कंक्लूजन में मेंशन किए हुए हैं, आप वो एक थीम वाला जो आखिरी लाइन है वो भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। अगर आपको कंक्लूजन वाला सेक्शन बड़ा करना है तो एक दो लाइन और मेंशन कर देना। यहाँ पे ये वाला नोट्स खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।